असलाम अलेकूम आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ नली निहारी की बहुत ही जाधा मश्यूर रेसीपी तो अगर आपको यह रेसीपी पसंद आए तो प्लीस इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए तो चलिए एक बरतन में मैं यहाँ पर लेलूंगी आधा कप यूज करूंगी तो यहाँ पर मैं तकरीबन आधा कप लेलूंगी डालडा घी और तीन बड़े चमज मैंने ले लिया है कुकिंग ओईल घी जो है वह मैंने फ्रिज में रखा हुआ था इसलिए थोड़ा सा जमा हुआ हुआ है तो बस अभी हम इसे थोड़ा सा पिगला ले कट कर लिया है स्लाइसेज में और आब मैं इसको तेल में ताल दूगी था कि प्यास जो है अच्चे से घुल्डन हो जाए तो अभी आप देख सकते मैं इस तरीखे से कर रही हूँ ताकि प्यास जो हे वह खुल जाए आपस में चिपके हुए है इससे जो है वह करारक reference होता है दस से बारा मिनिट लगेगे इस फ्राइः होने के लिए तो अभी आप देख सकते हैं फ्यास हमारी av World होना-शुरू हो चुकि है, अभी हमारे पांच मिनिट हो चुके है और रह में इस अच्छे से गोल्डन फ्राय कर लेना है तो यह आप देख सकते हैं 11-12 minutes हो चुके है प्यास को fry होते हुए और प्यास जो है वह अच्छे से Alrighty इंसे गोल्डन फ्राय हो चुकी है तो इस victim साइड में निकाल के रख लेंगे तो ये तेल को हम transfer कर लेंगे cooker में जले cooker में मैंने तेल को अध्रक लसन का पेस्ट थोड़ा जादा ही हम यूज़ करेंगे ताके इसमें जो अध्रक लसन का बहुत ही जादा अच्छा आता है तो इस अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें आट कर देंगे गोश्ट गोश्ट मैंने यहां पर लिया है आदा किलो हाफ केजी और यहां प आपस में अच्छे से मिल जाए और उसकी जो स्मेल होती है वो खतम हो जाए तो हमें गोश्ट को अच्छे से भूनना है 10 से 12 मिनिट तक ताकि इसका भी सारा पानी निकले और अच्छे से सुख जाए तो अभी आप देख सकते हैं गोश्ट में कितना सारा पानी छोड़ दिया है और यह सारा पानी हमें सुखा लेना है तो बस इसे हम 10 मिनिट के लिए ढहकर रखेंगे ताकि इसका सारा पानी यो हो सूख जाए तो अभी आप देख सकते हैं, अल्मोस्ट इसका पानी सूख चुका है, तो यहाँ पर मैट कर दूँगी, दो चम्मज निहारी मसाला, तो यहाँ पर मैट लिया है, निहारी मसाला शान का, जिके बहुत जादा अच्छा फ्लेवर देता है, और अगर आप चाहे, तो आप कोई और ब्रैंड का भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे शान का भी निहारी मसाला बहुत जादा पसंद है, और आप चाहे तो इसे होममेट भी बना सकते हैं, तो अगर आपको होममेट देखना है, तो आप मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताईए, मैं होममेट निहारी मसाला भी बता दूंगी तो बस ये निहारी मसाला डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें हमें नमक वगएरा कुछ डालने की जरुरत नहीं पड़ती है ये शान के मसाले में सब कुछ होता है नमक, मिर्च, हर चीज होती है तो हमें कुछ डालने की जरुरत नहीं है तो बस इसे हम अच्छे से भून लेंगे ताके जो मसाला है वो गोश्ट को नली पर अच्छे से लग जाए और हमें इसे अच्छे से भून लेना है दो से तीन मिनित तक हम इसे फुल फलिम पर भूनेंगे तो बस आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो मसाला है वो हमारा भून चुका है अब मैं इसमें आट कर दूँगी एक ग्लास पानी तो एक ग्लास पानी हम पूरा इसमें आट कर देंगे ताके जो नली है वो तोड़ी देर से गलती है इसलिए वो भी अच्छे से फटाफट गल जाए और इसे हम पांच विसल ले लेंगे तो आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा हलका सा उबाल आना शुरू हो चुका है तो बस एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं और अब इसका ले्ट से कवर करके हम इसकी पांच विसल ले लेंगे और कुकर ठंडा हो चुका है हमने इसा पांच विसल ले लिया और फिर आप देख सकते हैं इसे उसी बरतन में हमने ट्रांसफर कर लिया है और इसके उपर से जो तरी थी वो सारी निकाल ली है तो बस अब हम इसे थोड़ा सा पका लेंगे और हमने जो प्यास फ्राइ करके रखी हुई थी उसका हम एक पेस्ट बना लेंगे या पिर आप चाहे तो हास से भी क्रश कर सकते हैं तो मैंने इसे दरदरा सा क्रश कर लिया है वो भी हम इस निहारी में मिक्स कर लेंगे तो बस इसे हम 2-3 मिनिट तक अच्छे से मिक्स करेंगे ताके प्यास जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए और मैं इसमें कोई गेहूं का आटा या फिर चने का वो नहीं दालने वाली हूँ बस इसमें मैं अभी नहीं पड़ेगी तो मैं इसमें कुछ यूज नहीं करूंगी और इसे आप गार्णिश कर सकते हैं अद्रक के साथ हरी मेश के साथ तो रहसी पर पसंद आए तो प्लीज लाइक केजिए